अंग्रेजी हुकूमत और तालीम के वज़े से उभरने वाले नए बुर्जवाई तबके में ज्यादातर उची जाट के हिंदू ही थे जिन्होंने दलितों पर जो ज्यादातर खेती हर मजदूर थे अपने अत्याचार जारी रखे पुराने अंध विश्वास और कूसंसकार जिनकी बुराईयां सब जानते थे जान बूज कर कायम रखे गए दलितों हरीजनों और पिछडी जातियों में ग्यान और शिक्षा के फैलाव पर रोक थी उन्हें गाओं और नगर के समाज से परे रखकर उन पर तरह तरह के अत्याचार किये गए ब्रिटिश राज और पश्चमी उदार मतों और बुद्धिवादी विचारों के फैलाओं ने जाती प्रथा के सामने नए सवाल पैदा कर दिये थे इसका नतीजा ये हुआ कि सुधार का आंदोलन जोर पकड़ने लगा इस आंदोलन की नीव डालने वालों में एक थे पूना के जोती राव फुले जिन्होंने सन 1873 में सक्त्य शोधक समाज की स्थापना की जिसका लक्षे था मनुष्य मात्र के बड़पन को जात पांत के बंधन से दूर रखकर प्रतिश्चा दिलवाना माली जाती में जन्मे जोती राव फुले ने गैर ब्राहमनों में शिक्षा के प्रसार की जरूरत महसूस की और सन 1848 में पूना में पिछडी जाती वालों के लिए एक पाठशाला खोल दी समय हो गया मेरे विशार में अब और कोई नहीं आएगा दोस्तों बच्चों इस पाठशाला का उपचारिक उधगाटन करने से पहले मैं हम लोगों की तरफ से उन सभी का आवार मानता हूँ जिनोंने हमारे लक्ष को पूरा करने की दिशा में हमारी साहता की है सबसे पहले मैं श्रीयुत भिड़े साहथ का आवारी हूँ मैं उन मिशनरी अध्यातोकों का भी आवारी हूँ जिनोंने हमें तरे तरे से प्रेरणा दी है और सबसे अंत में मैं अपने ब्राम्वन मितरों को धन्यवाद देता हूँ जो सनातनी ब्राम्वनों के दबाव में रहते हुए भी हमारे साथ रहे हैं और हमारे उद्धेश को पूरा करने में मदद दे रहे हैं अब मैं इस पाठशाला की प्रेरक शक्ति श्री उज्योतिरव फुले से प्रार्फना करता हूँ कि वे पाठशाला का उत्खाटन करें आज का दिन बहुत भाठशाली दिन है कुछ बरसों पहले मैं अपने एक ब्राम्वन मित्र की शादी की बारात में शामिल हुआ था मित्र के रिष्टेदारों ने मुझे देखा और चले जाने को कहकर मेरा आपमान किया था उन्होंने मुझे से कहा था कि तुम शूद्र हो और शूद्रों को अधिकार नहीं कि ब्राम्वनों के कंदे से कंधा मिला कर चले उन्होंने मुझे कहा कि तेरी वज़े से तमाम पारात प्रश्ट हो रही है उन्होंने और भी बहुत सी बाते मुझसे कही, जिने में यहां धोराना नहीं चाहता, लेकिन उस रात मेरे आखों में नीन नहीं उत्री, पूरी रात मेरे मन में तरह तरह के सवाल उठते रहे, और उसका कोई जवाब मुझे नहीं मिला, दिरे-दिरे मेरे मन में यह बात आ गई, कि हमें आत्मसनमान पाने के खातीर संगर्श करना होगा, इस संगर्श के लिए हमें अपने पैरों पर खड़ा रहना होगा, हमें हतियार उठाना पड़ेगा, लेकिन लाठी नहीं, तलवार नहीं, तोफतम जा नहीं, बलकि ज्यान, विचार, और सही शब्द, और ज्यान, विचार, और शब्द शिक्षा के बल पर ही मिल सकते हैं, क्या भट पुरोईद हमें शिक्षा देंगे नहीं देंगे क्योंकि वे अपने हाथों से आईसा हतियार हमें नहीं सौपेंगे इसलिए हमें खुद अपने को शिक्षित करना पड़ेगा मेरी पत्नी सावितरी मेरी पहली शिश्या है अब वो तुम्हें पढ़ाने में मेरी मदद करेंगे हम इस तरह द्यान फैलाएंगे क्योंकि द्यान ही वो दौलत है जिसे आपस में बाटना बहुत सरूरी है यह हमारी पहली पाटशाला है जो छोटी जाती की लड़कियों के लिए खोली गई है यहां लड़कों काम स्वागत करेंगे लेकिन हमारा विश्वास है कि लड़कियां ही आगे चलकर हमारी भावी पीड़ी को आकार देगी विरोध तो इस काम का होगा ही, लेकिन हमें सास के साथ काम को आगे बढ़ाना है, क्योंकि हम सही रास्ते पर चल रहे हैं। मैं शुखकामना व्यक्त करता हूँ, कि आप लोग शिक्षा पाने में सफल हो। अच्छा बच्चो अब तुम सब घर जाओ, खल से तुमारी शिक्षा आरंभ होगी। इसे रोज रोज लाना, हम इसे बहुत सी बाते सिखाएंगे। पढ़ना, लिखना, कुछ व्यकरण, कुछ गणित। इसे रोज लाओगे ना। जी, रोज लाओगे। धरम ब्रश करने वालों का ऐसा ही होता है। हिम्मत रखो, सावित्री, ये तो शुरुवात है। उनका समाज हम पर कीचड़ी उचाल सकता है और करही क्या सकता है। रुका, सडा हुआ समाज। अपने हाथों पैदा कि ये दलदल में धसा हुआ समाज है वो। जब हम कुन भी किसान शिक्षा पा लेंगे तो कुल समाज को उलटकर रख देंगे हम। सारे कालिमाद हो देंगे हम। सावित्री, तुमने जो काम शुरू किया है वो बहुत साहस्का है। ये मामुली आउरत की बूते की बात नहीं कि घर की दहलीज पार करके बाहर निकले और पढ़ाने का काम करे। तुम गर्व से माथा उठा कर चलो सावित्री। एक दिन सावित हो जाएगा कि हम ही सही थे। क्या हुआ? जोती? क्या हुआ भूको? नहीं कुछ नहीं बाबा। तो फिर लो क्यों रही है? साडी पर ये गोबर और कीचड़? क्या बात है? वो पाठशाला से लौट रही थी तब कुछ लड़कों ने उस पर कीचड़ और गोबर फिका। तो क्या फूल बरसाते? जोती मैंने तुम्हें 20 वार समझाया है कि धर्म कर्म का मामला है तुम बेकार टांग मत अड़ाओ शूद्रों को और अड़तों को पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं है लेकि तुम मानते ही नहीं? वो वो पाटशाला खोलकर तुमने पूना के हर ब्राम्मन को अपना दुश्मन बना लिया है हर ब्राम्मन नहीं भाबा? कुछ समझदार ब्राम्मन हमारे साथ भी है तुम्हें पढ़ने के लिए स्कूल भेजा वही मैंने गल्ती की उन पादरी माश्टों ने तुम्हारा दमाग खराब करके लग दिया है उसी वक्त मैं अपने समाज के लोगों की बात माल लेता तो आज यह दिन देखना ना पड़ता अरे तुम्हें करना वह सो करो जिद्दी आजमी ठेरे लेकिन मेरी बहूं को उसमें क्यों गसीते हो क्योंकि शिक्षा ही इस देश को और हमारे धर्म को बचा सकती है यह तभी हो सकता है जब हर एक को शिक्षा पाने का मौका मिले मैं अपने धर्म को भरष्ट नहीं कर रहा हूं बाबा मैं उसे सुधारना चाहता हूं मैं आप इसे पुछता हूं कि यह कानून किस ने बनाया है कि सिर्फ ब्रामनों को पढ़ने का अधिकार है और शुद्रों को नहीं है, यह ब्रामनों का बनाय हुआ कानून है, नहीं है, यह सब भगवान के आग्या है, भगवान को इसमें क्यों गिसीटते हैं आप, किसी भी देश में, किसी भी धर्म की कोई किताब भगवान ने कभी नहीं लिखी, हर किताब मनुष्य ने लिखी है, और धर्म पंडितों ने बार-बार कहकर ये बात हमारे दिमाग में भर दिया है कि ये भगवान के आद्निया है ताकि हम कोई सवाल नहीं उठा सके देखो शुद्रों और और आउरतों को भगवान के नाम पर दबाया गया है और कुछ नहीं है देखो जोती मैं तुमसे बहस नहीं करना चाहता है मैं सिर्व इतना जानता हूँ कि हमारे पुर्खों ने कुछ नियम बनाए हैं और हमें उनका पालन करना चाहिए बस मैंने भी एक नियम बनाए है बाबा मेरे पीछे पीछे आओ मेरे पीछे पीछे आओ रूको नहीं तुम मद घबराओ धिकारो मनु की आध्याए शिक्षा पाओ और दिलाओ शिक्षा का आनंद महान जोती का कहना लो मान बक्वास तुमारे दिमाग में एक खुराफाद बर दी है और फिर किसी ने आपको ये भी बताया होगा कि मैं इसाई बन रहा हूँ क्या? इसाई? सच? धर्म बदलना समस्या का कोई हल नहीं है हलाकि इसाई धर्म की कई बाते मुझे सही और सच जान पड़ती है फिर भी मैं हिंदू ही बना रहना चाहता हूँ क्योंकि मैं हिंदू के विचार में सुधार लाना चाहता हूँ देखो जोती मैं एक ही बात समझता हूँ और वो ये है कि तुमारी वो पाठशाला बंध होनी चाहिए और बहु का पढ़ाना भी खत्म होना चाहिए नहीं, यह नहीं हो सकता सब हो सकता है देखो जोती, मैं तुम्हें आखरी बार बताए देता हूँ कि अगर तुमने मेरी और अन्य लोगों की आग्या का पालन नहीं किया तो तुम्हें और तुम्हारी पत्मी के लिए इस मकान में कोई जगा नहीं है तुम्हें यह मकान छोड़ना पड़ेगा जैसे आपकी मरसी हैं हम हमारे विचारों में बदल नहीं कर सकते, इसलिए घर छोड़ कर जा रहे हैं सावित्री, अपना सामान भरो मैंने तुम्हें पहले कहा था कि यह तो सिर्फ शुरुवात है भरो सामान चलती है जोती तो पादल हो गया है निराठ पादल जोती बाद, कौन, ओ, आईये आईये अन्ना साहिब चिपलून कर, आईये विराजी जोती बाद, हमने आपके कश्टों के बारे में सुना, बहुत दुख हुआ यह तो होना ही था अन्ना साहिब मुझे तो इस बात का बहुत बुरा लगा, कि हमारी पादशाला बंद हो गई यहां रहकर उसे चला पाना भी बहुत मुश्किल था लेकिन हम लोग जल्दी नही पादशाला खोलेंगे यह तो बहुत अच्छी बात है हम आपसे मदब मागने आये थे कहिए वही दक्षणा प्राइस कमेटी वाला बखेडा कुछ जानकारी रखते हैं आप हाँ जानता हूँ पेश्वाओं के जमाने से हर साल ब्रामनों को खजाने से बतावर दक्षणा कुछ रकम दी जाती थी ब्रिटिश सरकार ने इस रिवाज को जारी रखा सुनाए कुछ पड़े लिखे ब्रामन चाहते हैं कि दक्षणा की रकम मराठी लेखों को दी जाए ऐसे उठा कर अईरे गएरे ब्रामनों को न दी जाए और ये भी सुनाए कि इस बावत गवर्नर के पास अरजी भी भेजी गई है ठीक है ना जी हाँ बिल्कुल ठीक लेकिन आपका उससे क्या सम्मन मैंने उस अरजी पर गोपाल हरी देशमुक विश्नुपंत रानाडे और विश्नुपंत भिंडे के दस्थखत लिये हैं तो फिर जगड़ा ये पढ़ गया है कि सनातनी ब्राम्वन इसका कट्टर विरोत कर रहे हैं उन्होंने गवर्नर को लिखा है कि दक्षिना का मामला धार्मिक है और गवर्नर को इसमें हस्तक्षिप नहीं करना चाहिए सनातनी लोग चाहते हैं कि सड़े गिले रिवाज बरकरार रहे क्या धार्मी करव है क्या देश भक्ती है और यही लोग ब्रिटीशों को मार भगाने की डिंग हकते हैं अपने को तो इतना सा भी नहीं बदलेंगे लेकिन अंग्रेजों का तक्ता पलटेंगे और मेरे बारे में कहते फिरेंगे कि मैं देश ध्रोई हूँ ह触 छोड़िये मेरे यंज्य क्या से हुआ है हमारा खयाल है कि अगर अरजी पर आपका नाम रहेगा तो सनातनीओ को दस बार सोचना पढ़ेगा अर मेरा ख्याल है कि सनातनियों का खून और भी खौल उठेगा लेकिन जोति बाव वो आपसे डरते हैं अगर आपका ख्याल है कि मेरा नाम देने से आपका काम बन सकता है तो बेखटके मेरे नाम का इस्तेमाल करें मराठी भाषा का उत्थान मेरी निगाहों में शूद्रों और आतिशूद्रों का उत्थान है बिलकुल ठीक सनातनियों ने उन सभी के खिलाफ कारेवाई करने की ठानी है जिन्होंने अर्जी पर दस्थखत की है कल उन्होंने उन सभी को पंचों के सामने बुलाया है कि वो आकर बताएं कि वो संस्क्रत का विरोध क्यूं कर रहे हैं अच्छा चोतिबा अर्जी पर दस्थखत करने वाले हम संख्या में बहुत कम हैं और सनातनी तो भीड़ी कठी कर लेंगे हमें डर है कि कहीं कहीं मार पीटना हो जाए उसकी चिंता मत कीजिया अन्ना साहिब मैं शुद्र कहलाने वाले सव दोसो आखाडिया पहलवानों को आपके इफाज़त के खातिर रख दूँगा फिर कोई गड़बड़ी नहीं होगी लेकिन क्या नजारा होगा मराठी प्रेमी शुद्रों के सवरक्षन में सुधारवादी ब्रामनों का जुलूस कई बात नहीं आम आदमी की भाषा को प्रोच्सान देना हमारा कर्तव्य है अब चिंता मत कीजिया अन्ना साहिब हम इस दक्षिना वाली पुरातन रुडी को बन करके ही रहेंगे बड़े शर्म की बात है कि तुम लोगों को रहते हैं चुलूस शांती से निकल गया अब वो लोग विजय मनाते घुम रहे होंगे हम उन शुद्रों के साथ के ले कैसे ही पढ़ते है चारों तरफ वही वही दिखाई पढ रहे थे और वो फूल वाला वही इन सब प्रातों की जड़ में है उसी ने शुद्रों को उक्साया है उनकी ये हिम्मत और हमारे ब्रादरी वाले ब्रामन सबके सब रशो गएं मदल मांगे दोरे दोरे उनी के पास जाते हैं सुना है फुले ने नहीं पारसाला खुल दिया है कहां पुराने विश्नु पंध थत्य नाम के एक ब्रामन वाप बढ़ाने भी जाता है परदाश की भी एक हद्ध होती है अब परदाश में होता थत्य मास्टर का जीना मुश्किल कर दो हर समय दिन हो या रात उसे परिशान करो जाती दो ही कहीं का और वो फूले वो भी आस्मान छोने चल अगर जो चिलना है तो अगर मुझे मार डालने से रामोशियों का फाइदा होता हो तो चलाओ कुलाड़ा चलाओ ना चलाओ सावित्री हमने इन ही लोगों के बच्चों के पढ़ाने का ब्रत लिया है उसे याद रखना और मेरे मरने के बाद भी उस काम को जारी रखना है क्या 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 कहा तुने मैंने अपने पत्नी से कहा कि मेरे मरने के बाद शूद्रों के बच्चों को पढ़ाने लिखाने का क काम बन मत करना चुद्रों के भलाई के खातीर काम करते करते मैं तुम्हारे हातों मारा भी जाओ तो ये मेरी खुश किसमती होगी लेकिन लेकिन उन्हें नहीं नहीं बताए कि तुम चुद्रों पढ़ाते हो वो क्यों बताते हैं वो क्यों बताते हैं उन्होंने हमेशा तुम तो अपने हाथों अपना ही सफाया कर दो. एक हजार रुपिय कब तक पूरे पढ़ेंगे? क्या तुम्हारे बेटे, नाती, पोते तुम्हारी तरह अपरादी बने? तडलिक कर इंसान न बने? जंगलों में छुपकर जिंदगी बिताए? एक हजार के रकम जादा है यह संतानों की जिंदगी, बोलो! ब, बकरे का ब, बकरे का ब, न, न, नगाडे का न, ग, ग, गणपती का ग, गणपती का ब, बलो ब, बकरे का ब, न, न, ग, गणपती का ब, तुम लोग यहां क्यों आए हो, बाई, हमें पहचाना, हाँ, क्या काम है, बाई, हमें पढ़ना है, आदमी बनना है, हम, अपने बच्चों को साथ लाए है, तुम इने बढ़ाओगी, हम भी पढ़ेंगे बाई, आचा, बैट जाओ तुम भी बैट जा, और जो मैं बोल रहे हूँ, उससे दोराओ, बोलो, बकरे का ब, बकरे का ब, न, गाडे का न, गणपती का ग, गणपती का ब, सावीतिर भाई, अरे, थत्यकुर जी, आब दो दिन से पाठशाला में पढ़ाने नहीं आए, सब कुछ ठीक तो है न, ठीक तो क्या, अब घर से पाठशाला तक जाना मुश्किल हो गया है, क्यों, क्या हुआ, कुछ लड़कें मेरा पीछा करते हैं, गंदी-गंदी गालिय बकते हैं, मारने की धमकी देते हैं, डर लगता है कि कहीं मैं पाठशाला में रहूं और वो मेरे घर जाकर मेरी पतनी के साथ गाली के लोच करे, और तमासा खड़ा हो जाए, बड़ी आफ़त है, वहां वो अकेली, तब यही ठीक होगा, आप पाठशाला में ना आए, जब बहन उनकी विदवा है, उसके हां एक बखेडा घड़ा हो गया है, वो मदच चाहते हैं, कैसा बखेडा, अब यह सब सड़क पर कैसे कहूं, आप मेरे साथ उनके हां चलेंगी, मैं घर पर कहके नहीं आया हूँ, ज़्यादा देर नहीं लगेगी, यही पासी में रहते हैं मैं आपको बाद में घर पहुंचा दूँगा, चली, चली, भाई के चली, आप सावित्र बाई को सब बता दो, इस जमेले से अगर कोई उभार सकता है, तो सिर्फ सावित्र बाई और उनके पती जोती बाई उभार सकते हैं, चुलू भर पानी में डूब बनने वाली बात है, वो सब छोड़ो, अब सावित्र बाई को सब बता दो, क्या बत काशी भाई दो साल पहले विद्वा ओकर घर लाउटी उसके बाद हमारी एक रिष्टेदार ने यहीं यहीं इसी घर में अब उसके पाउव भारी है कुछ समझ में नहीं आता क्या करें घर के सब लोगों के होश उड़ गये हैं सावित्री भाई कभी कभी ऐसा लगता है यह म मदद करने चाहिए कैसे मदद करें पुर्णे से बाहर हमारा कोई सगा समधी भी तो नहीं है कि उसी के यहां भेश के चुक्चा बच्चा जनवा दें मैं उनसे बात करते हूं कोईने कोई रास्ता वो जरूर निकालेंगे कुछ भी हो हमें इस संकर से बचाईए हम आपका कभी नहीं भूलेंगे मैं काशि बई से मिल सकती हूं आप उससे मिलना चाहेंगे हां उनसे मिले बगर कुछ भी नहीं किया जा सकता आपको इतराज तो नहीं यह नी नी उनको क्यों इतराज होगा आप जाए मिलाईगे काशी बई, तब ये तो ठीक है न तुम्हारी, मैंने तुम्हारे भाई से बात की है, मैंने उन्हें बताया है कि मैं तुम्हारी और तुम्हारे होने वाली बच्चे की मदद करूंगी, एक चीज को समझ लो काशी भाई, मैं तुम्हारे परिवार को बेज़दी से बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर रही हूँ, ना उसमार्थ के लिए भी, मैं जो कुछ करूंगी वो तुम्हारे लिए करूंगी, मैं तुम्हारी मदद करना चाहते हूँ, देखा बाबु साहिब, सारे उत्तरी इंदुस्तान में उतल फुतल मच रही है, और यह यहां आसन जमाएं, बड़ी शांती से पुस्तक लिख रहे हैं, आई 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 आई, पाते साहिब, क्या लिखा जा रहा है, लिख रहा हूँ, उस तक तो पुरी नहीं हुई, लेकिन नाम पक्का कर लिया है, गुलाम गिरी, कैसा नाम है? है तो अच्छा पर काफी उग्र है, मैं उग्र नाम ही तो चाहता हूँ, खेर छोड़िये, उत्तर हिंदुस्तान के बारे में क्या बताया? कानपुर और दिल्ली के इलाके में जबरदस विद्रोह हो गया है, अंग्रेजों की पल्टनों के स्थानिकों ने बगावत करती है, हिंदु और मुसल्मान मिलकर अंग्रेजों की राज का विरोध कर रहे हैं, सिर्फ हूँ, और कोई टिपण ही नहीं? इससे बड़ी टिपणने की जरूरत भी नहीं है, अंग्रेज बाकी विद्रोह की तरह ऐसे भी कुचल देगा, सन 1822 से लेकर 46 तक महराष्ट्र में क्या कम विद्रोह हुए? नतीजा, हर बार अंग्रेज ने दबा दिया? हो सकता है इस बार सफल हो? हाँ, हो भी जाए सफल, फिर भी सवाल ये उठता है कि अंग्रेज की जगे कोन लेगा? वही लोग न, जिन्होंने अपने हातों अपना मुगूट अंग्रेजों को सौप दिया था, देश को उसके चरणों में रख दिया था, विद्रो और बगावत किस काम के अगर हमारा समाज नहीं बदलता? हजारों के संख्या में लोग शहीद हों गया और क्या रखा है? क्या आप ये कहना चाहते हैं कि जब तक समाज में परिवर्तर नहीं होता? पुराना ढर्रा जैसे जात्पा, छुआ छूत वगरे कायम रहता है, तब तक अंग्रेज राज करें? नहीं नहीं मैं ये नहीं कहता कि अंग्रेज का सामना तभी किया जाए जब हमारे समाज के दोश समाप्त हो, लेकिन हमारा ये जो गेंडे की खाल वाला समाज है न, उसमें थोड़ी तो सुख बुगी पैदा हो, कई तो कुछ हिले चले, कम से कम ये तो महसूस करें कि दल दल से बाहर निकलना है, जब तक ये नहीं होता, तब तक संगर्ष करने से क्या फाइदा है? मैं ऐसी देज भक्ती का कायल नहीं हूँ, जो सिर्फ मानती है कि हमारा समाज भला चंगा है, अरे ब्रिटिश राज नहीं इस मुल्क में एक नई लहर दवडाई है, शिक्षा का विशेलो, क्या ये मुम्किन होगा कि सनातनी ब्राह्मन समाज हम पिछडी जातवालों के लि है, फिर भी, अरे वा, कोई मीटिंग चल रही है क्या, सभी मौजूद हैं जिन से मिलना था, नहीं तक्ते साहिब, हम लोग चलते हैं, हम लोग आयते मैं से ख़बर देने, बात विवाद में बदल गी, जोति राओ का दूसरा नाम विवाद रावी है, अच्छे, चलो चलत एक नई बात बतानी है, हाँ, आज थत्य साहिब मुझे अपने एक दोस के घर ले गए थे, उनकी एक विद्वा बहन है, उसी के किसी रिष्टेदार ने उसे फुसलाया, और अब उसके गर्व रह गया है, क्या हम कुछ कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, वो ब्रामन है, लेकिन मैं आश्वसन देया ही हूँ, यह कोई ऐसाधारन समस्या नहीं है सावित्री, लेकिन सनातनी ब्रामन अपने विद्वाओं को पुनर विवाह करने की इजाजत नहीं देते तो ऐसा ही होगा, आखिर देह को कैसे नकारा जा सकता है, यह उनी के अपनी बनाई हुई समस्या है वो औरत बिल्कुल सकते में है, बुरी तरह से डर गई है, उनका कोई बरसे का आदमी भी नहीं कि जिसके यहां प्रसूत हो सके, लेकिन वो लोग हमसे किस तरह की मदद चाहते हैं, क्या हम उसे यहां अपने घर ला सकते हैं, उसकी प्रसूती के लिए, यहां, क्या हमने ब् वरताव किया जाता है, अगर यह सही है, तो क्या फर्क पड़ता है कि आवरत ब्रामण है, अगर उसे भी तो सिर जुका कर ही सहना पड़ता है, वाह, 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 सुना तत्य साइब, मुझे नहीं मालूम था कि मेरी पत्नी में इतना दम है, हां के इलावा कही क्या सकता हू मैं भाशन नहीं दे रहे थी, मगर दे सकती हो, मुझे तुम पर गर्व है, अब कली काशी भाई को लाने का इंतजाम कीजिए, कली ले आता हूँ, अलज सुबह, मैं अंदर वाली कोट्री खाली कराती हूँ, अचा, मैं चल, सुनो, अगर हम जगे पाजा है, तो इन विद् ज्यादा उनकी बड़ी सेवा नहीं की जा सकती, अगर हम ऐसा करते हैं, तो कई विद्वाओं को आत्मात्या करने से या ब्रूनात्या करने से बचा सकते हैं, ठीक है, फेले आप काशी भाई को यहां ले आईए, फिर देखते हैं क्या कर सकते हैं, अच्छा, मैं चलता अच्छा, मैं बहुत अच्छा, एए, यश्वन बड़ा प्यारा नाम है, क्यों नहीं उसे गोद ले ले, उसे परिवार चाहिए, और हमें बच्चा, हाँ, क्यों नहीं, क्यों नहीं, जरूर, हाँ तातिया, हाँ, क्यों जमदाड़े, मैंने तो नहीं बुलाया, हाँ, अभी हजामत के जरूरत नहीं है, नहीं, मैं तो काशी भाई के काम से यहां आया था, वो विध्वा आपके यहां जो रहती है, उसका ग्या गाम, तो उसका सिर मुणने आया है, हाँ, उससे नहीं तो सं मत कैसी की, तू नहीं जानता क्या, कि मैं विध्वा के केश वपन के खिलाफ हूँ, हम केश वपन के खिलाफ अंदोलन चला रहे है, और तू उसके हजामत करने आया है, यहां, मेरे ही घर में, नहीं, नाराज मत होना था त्या, वैसे तो खुद मुझे यह काम करना अच्छ नहीं लगता, तो तुम और तुम्हारी जमात, विध्वा का केश वपन करने से साफ इंकर क्यों नहीं कर देते, ब्रामनों से कह दो, कि अगर वो इस जंगली रिवास को जारी रखना चाहते हैं, तो उस तरह अपने हाथ में ले, और अपने विध्वा का सिर मुंडे, असल सन 1873, दलित आंदोलन का एक महत्वपूल वर्ष है, इसी वर्ष जोती राव फुले ने अपनी पुस्तक गुलामगिरी प्रकाशित की, पुस्तक की सामगरी ने सनातनी ब्रह्मनों में बेहद रोश पैदा किया, जोती राव, तुमने इतना बड़ा निवाला मुह में रखा है, कि न तुम चबा सकते हो, न निकल सकते हो, वो मैं देख लूँगा, इस बर क्या तमाशा खड़ा किया है हेरम शास्त्री, ये, ये पुस्तक, ये तुमने कैसे जुरुरत की कहने की, कि मनुने शुद्रों प आज्या से पैदा हुई, अब ये क्या तुमारा डावा है, कि वेदों को भगवान ने नहीं लिखा, मेरा पक्क विश्वास है रम शास्त्री, कि इस संसार की कोई भी पुस्तक भगवान या किसी देवता ने नहीं लिखिया है, अगर कुछ लोगों को ये मानने में परमान होता है, कि वेदों का निर्मान इश्वर ने किया है, तो वो खुशी से अपना भ्रह्म पाला करे, लेकिन शुद्रों और आती शुद्रों को इस भ्रह्म से दूरी रहना चाहिए, क्योंकि ये धार्मिक कहलाने वाले ग्रंथी उन्हें गुलामी में जकडते हैं, चुति र शंगर्ष ब्रामन वाद के खिलाव है, हे रम शास्त्री, आप जितने जल्दी समझेंगे, कि शुद्र जन ही इस देश की जिवन शक्ती है, उतना ही अच्छा, अब तुमी से सलाह लेना बाकी बचा था, देखो जो तिराओ, हम पताए देते हैं, ऐसी उल जलूल और गाली गलोच वाली किताब छपाई है, नहीं ये कहकर कि बकॉल विष्णु शास्त्री चिप्रोन करके फुले पहले मराठी का व्याकरण सेके और बाद में लिखने की सोचे, आप विद्वान कहलाने वालों में से एक भी ऐसा नहीं निकला, जिसने मेरे उठाए सवालों का जवा आपतिया हो, आपके पास कहने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए ये दो कोड़ी का बड़पन जता रहे, उना शहर विद्वानों के नगरी कहलाती थी, आप जैसे के रहते हो वो शान भी जाती रही, हैरम शास्त्री आप हमारे साथ न चलकर देश को डुबो रहे हो, समाज परिवर्तन के माहौल को अभी आप रोक नहीं पाएंगे, और अगर रोकनी की कोशिश की, तो समाज आपको निगल जाएगा, पूरा के पूरा, फिर चाहे पानी पीकर कोशते रहना, कोई मुढ कर भी नहीं देखेगा, गुलाम गिरी पुस्तक की सफलता से उत्साहित होकर, जोती बाफुले ने सन 1873 में सत्य शोधक समाज की नीम डाली, मित्रो, हार सब लोग जानते ही है, कि राजा राम मोन राय के ब्रामो समाज और अपने यहां के प्रार्थना समाज, इन दोनों संस्ताओं को बहुत विद्वान लोगों ने चनम दिया है, उनका ध्यान उची जाती के सुधार पर लगा हुआ है, वह एक सो एक बातुनी सुधारवादी जमा हो गए है, वर्णव्यवस्ता का असली रूप समझने में, उसे खतम करने में, उनकी कोई दिल्चस्पी नहीं है, अला कि कुछ ऐसे भी लोग है, जो उन्हें आसमान पर चड़ा हुआ मानते है, तु मेरी तारिफ कर, मैं तेरी वाला मामला दिखाई पड़ता है, जैसे कि परस पर प्रशवं सा क्लब हो, तातिया साहिब, जरा मुदास फर्श्ट करें, जरूर जरूर, जरूर, अब श्रियोत महादेव गोविन रानडे को जानते होंगे, एक प्रसिद्ध सुधारवादी है, मेरे उनसे एक बार बाक्चित हुई, प्रसिद्ध में आपके दुसरे विवाह के सिलसिले में अभिननदन करने आने वाला था, लेकिन मन नहीं हुआ, अब महाराष्टर के सुधारवादियों के नेता है, अगर उद्धनड़ता माने तो क्षमा करे, लेकिन मेरी समझ में ये बात नहीं आई, कि जब आपकी उम् आपको मानते हैं, इसलिए किसी ने कुछ कहने का सास नहीं किया। मैं ठहरा कुनभी किसान, मैं किसी से नहीं डरता, इसलिए कह रहा हूं। कात्या साहिब, आप शायद नहीं जानते, मेरे पिता ने आगरह किया, इसलिए मुझे विवा करना पड़ा। है, इसमें कोई शक नहीं कि मेरी पत्नी मुझसे काफी छूटी है। राव सायब आपका ये विवा ना आपके हैसियत से मेल खाता है ना आपके सामाजिक विचारों से। जब आप ही जैसे सुधारक जो कहते है वही नहीं करते तब अंदोलन दस साल पिछड जाता है। मेरे विचारों में ये उचित नहीं है। मैंने ये आपको दो साल पहले की घटना सुनाई। इससे मिलती जुलती घटना आभी हाली की है। एक श्रियोत विष्णु शास्त्री पंडित को छोड़ दे। तो इन उची जात वाले सुधार वादियों में एक भी ऐसा नहीं है जिसकी कहनी और करनी एक समान हो। यहीं रावसाइब रानेडे की बहन जब विद्वा हुई तब जानते है उन्होंने क्या किया। लोग मुझे धर्मत द्रोही कहते हैं। अपनी बहन का केश्वपन मैंने होने नहीं दिया। इस पर ब्राम्वन मंडड़ी भी मुझे खार खाये बैठी है। इस हालत में अगर मैं उसका नर्विवा करा दू। तो समझ लिजें कि ब्राम्वन मंडड़ी ठत्य से छूटी मधुमक्यों की तरह मुझे डसना शुरू करतेगी। और इससे आप खौप खा गए। और अपनी बहन की जिंदगी बरबात करने को त्यार है। राव साहिब आप उसे मजबूर कर रहे हैं कि वो जीवन का सर्वोत्तम समय घर की अंधरी कोठरी में स्तोत्र भजन का अननत पारायन करते हुए गवादे। बेहद अकेलेपन से जूसते जूसते एक दिन खतम हो जाए। राव साहिब अगर आप यही करने पर आमादा है तो मैं कहूंगा आपसे बड़ा पाखंडी कोई नहीं है। आपकी सिर्फ चिप चलती है पाव नहीं। आप लोग राव साहिब और राव बाहदूर की उपाधिया पाने के लोभी हैं। समाज के नेता कहला कर हार पहनने के लालसा रखते हैं आप। जूट मूट के नए सुध्रे वहे अधुनिक विचार के कहलाना चाहते हैं आप। आव साहिब क्या आपकी आत्मा को ब्रामनी कट्टरता और कर्मकांड चाटकर साफ कर चुके हैं। अरे आप से तो हम कुन भी किसान भले हैं। हमारी कोई आवकात नहीं, कोई सामाजिक प्रतिष्टा नहीं। लेकिन हम लोग जो कहते हैं वही अचरण में उतारते हैं। मुझे बहुत दुख है, बहुत दिराशा। मुझे आपसी ये उमीद नहीं थी, कि आप इस सड़ी-गली सामाजिक मान्यताओं के सामने घुपने टेख देंगे। मेरे कहने का मतलब यह है कि उंची जातवालों का सुधार अंदोलन में शामिल होना, किसी क्लब की गप्पा गुष्टी में शामिल होने के बराबर है। लोग उनके तारिक के पूल बांदेंगे, उन पर किताबे लिखेंगे, लेकिन समाज एक कदम भी आगे नहीं बड़ेगा। समाज को आगे ले जाने का काम शूद्रों और अतिशूद्रों को ही करना पड़ेगा। और इसी लक्ष्ट से सत्य शूदक समाज की स्तापना की जा रही है। मित्रों मेरी आपसे विंत्य है। कि आप माने इश्वर एक है और सारे मनुष्य उसके बच्चे है। मेरे आप से प्रार्थना है कि आप अपने और इश्वर के बीच में किसी को बिच्वाई न मानें हमें पंडो पिरोजतों की गरज नहीं है वो जन्म विवाह मरन आधी के नाम पर हमें ठकते हैं उन्हें हमेशा के लिए हटा दीजिए एक दिन ऐसा आएगा जब इतियासकार क रहेंगे कि सत्यशोदक समाज भारत की पहली संस्ता थी जिन्होंने सही आर्थो में सुधार किये मित्रो मेरे आप से प्रार्थना है कि आप सत्यशोदक समाज के सदस्य बनें आप मुझे कार्य करता दीजिए जो गाव देहातों में जाकर वरन व्यवस्ता के प्रति संगर्ष करें अगर वो गा सकते हैं तो और भी अच्छा है वो डप पर गाना गाए और हमारा संदेश पहुचाएं मनुज है इश्वर का वरदान सभी को सिर्जा एक समान खोखली ब्रामन पन की शान जूट है जुआ छूट की बान कहे जोती बात सच को पहचान जी कहे जोती बात सच को पहचान जी कहे जोती बात सच को पहचान जी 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 हां अच्छा हुआ डॉक्टर भूले जो आप फ़रन चले आए मुझे पता चला है कि विश्णु शास्त्री चिपलून कर बहुत बेमार है मैं चाहता हूं कि आप उनकी चांच करें तात्या सभी विश्णु पन सनातनियों के नेता है आप पर कीचड उछाला करते हैं अपने आपको मराठी भाशा के शिवाजी महाराज कहते हैं आपकी बद्नामी का मौका ढूंटे रहते हैं उनमें देखने मैं जाओ पूना में बहुत से ब्राह्मन डॉक्टर नहां आप मुझे इसमें क्यों कसीड़ते हैं पूना में डॉक्टर जरूर है डॉक्टर घुले लेकिन आपकी बराबरी का एक भी नहीं है दूसरी बात ये भी है कि विश्णो शास्त्री नेक आदमी है उनकी देशभक्ती की सरहाना करनी होगी वे जीब चलाने वाले सुधारवादियों में से नहीं है उनके विचारा और आचार में फर्क नहीं रहा है ऐसे सनातनियों का विरोध तो करना ही होगा लेकिन उनसे नफरत नहीं करनी चाहिए जाती तोर पर गुस्सा भी नहीं होना चाहिए जाए अब जाकर उन्हें देखा ठीक है, ठीक है, आईए, डोक्टर साब, आईए, विश्नु शास्त्री के पेट में आग मची हुई है, पैद ने दवा दिये, मगर कोई असन नहीं हुआ, दर्द में तडब रहे हैं, चीक-चीक परते हैं, आईए, आईए, शास्त्री जी, शास्त्री जी, डोक्टर साब आए है, यही कुन भी डोक्टर मिला पूरे पूरा शहर में, अरे मरना तो मुझे है ही, कम से कम शूद्र की छूई दवा खाकर तो ना मरने दो, तुमारी दी हुई दवा खाने से मैं जहर खाना साधा पसंद करता हूँ, तुम लोग भ्रामणों और आरे धरम से नफरत करते हैं, करते हो ना, अरे तुमसे तो पादरी भला, तुमारी खोपड़ियों में इसाई पन घुज गुज गया है, जाओ जाओ डोक्टर निकलो, मैं तुमारी सुरत नहीं देखना चाहता, जाओ, प्रामण द्रोही डॉक्टर से मुझे इलाज नहीं कराना, जाओ माव कीजिए, डॉक्टर घुले, मुझे पहले ही समझना चाहिए था कि विश्णु शास्त्री आपका आपमान कर सकते हैं, खेर, अब तो वो गुजर गए, लेकिन आफवा ये है कि शास्त्री जी ने जहर खा लिया था, पुलिस उनके घरवालों से सरेटिपिकेट मांग ही है, डॉक्टर का, कि शास्त्री जी के मौत कुदरती कारणों से हुई, जब तक सरेटिपिकेट नहीं मिलेगा, उनकी लाश को जलाने की पुलिस इजाज़त नहीं देगी, डॉक्टर, मैं आपको और एक बार तकलिव दूँगा, शायद आपको पसंदना हो पर, शास्त् जाले दर हो, ये ठीक नहीं है, कलाब ने उन्हें देखा था, आप सर्टिफिकेट लिखती चीए कि शास्त्री जी प्रकूती नियमा अनुसार सिधार गए, तात्या साहिब आपकी सहयन शीलता और उधारता की सीमाई नहीं है, मैं ये सर्टिफिकेट लिख दूँगा, मग जावच सिर्फ सुनी थी, पढ़ी थी, मगर आज उसके सचीव दर्शन भी कर लिए, मादमा जोजमा भूलेगी, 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 मादमा जोजमा नहीं है हाली में हरे राव जी के मकान पर ड्यूक और डचेस अपकानाग को बड़ा खाना दिया गया मुझे भी वहाँ अमंतरन देकर बुलाया गया था लेकिन मुझे अंदर जाने से रोका गया क्योंकि मेरे शरीर पर किसान के मामूली कपड़े थे बाद में जब हरीराव जी ने मुझे डूक से मिलाया तब मैंने डूक से कहा कि ये जो सब आप देख रहे हैं वो असली हिंदूस्तान नहीं है ये उची वेजभुशाय, ये हीरे जवारात, ये शानों शौकत ये ये हिंदूस्तान नहीं है, बलकि ये सड़े हुए पाने की सतव पर फैली हुई काई है असली हिंदूस्तान जहाँ पर आपके माता रानी विक्टोरिया राज करती है वो गाओ देहातों में है जहां लाखों भूके नंगे लोग, पेडों की साये तले, भूक मंगे की जिन्दगी गुजार देते है जहां अत्यान है, जहालत है, जात और धर्म के नाम पर होने वाला शोशन है जहां अच्छा भला इंसान जानवर की तरह रहने पर मजबूर किया जाता है, वो असली हिंदुस्तान है मैंने डूक से ये भी कहा, कि क्या यूर रॉयल हैनेस, आप उस हिंदुस्तान को देखने का कष्ट करेंगे इनी लाखो लोगों के आधिकारों की मांग पूरी करने के खातीर हमने सत्यशोदक समाज की स्तापना की है लेगिन अभी तक हमारी मांगे पूरी नहीं हुई है, इसलिए हमें अपने संगर्ष को और भी आगे बढ़ाना है उची जातवालों ने सारवजनिक सभा और इंडियन नैशनल कॉंग्रेस द्वारा हिंदुत्व के नाम पर जादा आधिकार मांगते हुए अंदोलन शुरू किया है यह अच्छा है महात्मा जोतीवा फुले की सन 1890 में मौत हुई इसके 30 साल बाद सबकी खातिर अधिकार मांगने के लिए राजनैतिक अंदोलन का उनका सपना तब पूरा हुआ जब महात्मा गांधी के नित्रतु में इंडियन नैशनल कॉंग्रेस आम हिंदुस्तानी की संस्था बनी सन 1932 में जब महात्मा गांधी को यरोडा जेल में बंद कर दिया गया तब उन्होंने जोतीवा के सपने को सही मानते हुए कहा था जोती राव फुले सच्चे अर्थों में महात्मा थे इसलिए मेरे आप से विंती है कि आप सत्यशोदक समाज से जूड़े रहिए सत्यशोदक समाज के काम को आगे बढ़ाईए अगर हम में एकता रहेगी तो हम समाज को बदल सकते हैं मात्मा जोत्वा बुलेगी मात्मा जोत्वा बुलेगी अगर शूद्र सब मिल के मेहनत करेंगे तो सच है कभी भी नभू को मरेंगे अगर शूद्र बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे तो इंसान की जिन्दगी वो जियेंगे भरा दुर्गुनों से उसे भीख मत दो शरावी जुवारी को आश्रे नहीं दो जो चूसे लहू धर्म कहते न उसको सिखाए जो नफरत नहीं धर्म है वो मुसल्मान हो शूद्र हो या इसाई सभी उसके बंदे सभी भाई भाई ये वूचा ये नीचा यही है बुराई नहीं देश की इससे होगी भलाई जहां सत्य रहता वही पर तो इश्वर जहां पर है इश्वर है आनंद वही पर विनाग्यान के सत्य पावो तो क्यों कर है शिक्षा दिलाती सदाग्यान कावर है शिक्षा दिलाती सदाग्यान कावर जाती प्रथा की वज़े से माजी में कई जंग समुहों पर अच्चाचार तो होते आएं साथ ही साथ दिमागी काम और हाथ की कारिगरी में फासला रहा है दर्शन और फलस्फे का आम जिन्दगी से कोई तालुख नहीं रहा है हमें इस जहनियत को पूरी तरह बदलना होगा क्योंकि ये आधुनिक हालात और जम्हूरी असूल के बिलकुल खिलाफ है जमाना बराबरी के हक में है और कम से कम हिंदुस्तान में बराबरी हमारी मन्जिल होनी चाहिए हिरन्य गर्वात समवर्त ताग्रे भूतस्य जात पतिले का आसित सदाधार प्रतिवेंग्या मुतेमां कस्मय देवा यह विशाविदेम वहता हिरन्य गर्व स्रिष्टी से पहले विद्यमान वही तो सारे भूत जात का स्वामी महान जो है अस्तित्वमान धर्ती आसमान दारण कर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर जिसके बल परते जो मैं है अंबर प्रिद्वी हरी भरी सापित सिर्ट स्वर्ग और सूरज बीस्तिर्ट ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर गर्ग में अपने अगनी दारण कर पैदा कर व्यापाथा जल इदर उदर नीचे उपर जगा जो देवों का एक मेव प्राण बन कर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर ओ स्रिष्टि निर्माता स्वर्गर चेता पूर्वज रक्षाकर सत्य दर्म पालक अतुल जलनियामक रक्षाकर फैली है दिशाए बाहु जैसी उसकी सब में सब पर ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर